Hello everyone, welcome to my YouTube channel TSC the science classes. आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे chapter number ten light reflection and refraction का नेक्स्ट पार्ट। इससे पहले वाले पार्ट में मैं आपको मिरर्स के बारे में, convex mirror, concave mirror और जो रे डायग्राम के रूल्स होते हैं ड्रॉ करने के लिए, ठीक है, तो वो मैं बता चुकी हूँ। आज हम इस वीडियो में image formation by concave mirror and convex mirror read out करेंगे कि ऐसे क्या होता है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। Image formation by concave mirror. देखिए जो image formation by concave mirror है, इसमें हमें क्या करना है, इसमें हम ये देखेंगे कि जो ऑब्जेक्ट होगा हम मिरर के सामने रखेंगे तो जो ऑब्जेक्ट है वो कहाँ कहाँ हम रख सकते हैं, क्या क्या पॉसिबिलिटी होती है। तो जब हम ऑब्जेक्ट की पोजीशन को चेंज करेंगे तो उस हिसाब से ही हमारी इमेज की पोजीशन चेंज होगी, उसका नेचर चेंज होगा। तो हमें वही देखना है कि जैसे जैसे हम ऑब्जेक्ट की पोजीशन को चेंज करेंगे तो इमेज कैसे चेंज होगा, ठीक है, इमेज कैसे बनेगी, उसका नेचर क्या होगा, उसका साइज क्या होगा, तो अब डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट केस पढ़ते हैं कि ऑब्जेक्ट अगर हम इन्फिनिटी पे रखें, दैट मीन्स देखिए ध्यान से, हमारे पास इमेज जो होगा वो हमारे पास कहाँ होगा, अगर इन्फिनिटी पे, जैसे कि ये concave mirror है, concave mirror के सामने ऑब्जेक्ट को काफ़ी ज़्यादा दूर रखो, मतलब जिसका मिरर से, जिस ऑब्जेक्ट का मिरर से डिस्टेंस हम मेज़र नहीं कर पाए, ठीक है, हमें उसका डिस्टेंस नहीं पता वो कहाँ है, तो इन्फिनिटी पे हमने ऑब्जेक्ट को रखा। तो अब इमेज कहाँ बनेगी और क्या बनेगा, तो ध्यान से देखना कि जो इमेज है वो कैसे बनेगी, किस तरीके से हम इमेज बना पाएंगे। देखिए ये हमारे पास concave mirror है, तो आपको पता है कि ये पोल होता है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ठीक है, और ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ये फोकस है। अब जो इन्फिनिटी पे जो ऑब्जेक्ट रखा है वहाँ से पैरेलल रेज आएंगी, ठीक है, जैसे कि ये आ रही है, ये आ रही है, ये प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल रेज हैं। तो जब ये प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आएंगी ये रेज, ठीक है, तो आपको पता ही हमने रूल किया था कि when a rays of light are incident which is parallel to the principal axis, then after reflection it passes through the focus, तो प्रिंसिपल फोकस में से क्रॉस होके जाती है। तो सारी रेज देखिए आफ्टर रिफ्लेक्शन ये फोकस में से होके जा रही हैं, ठीक है। तो ये आफ्टर रिफ्लेक्शन जो जो रेज सारी की सारी आई हैं, ठीक है, आफ्टर रिफ्लेक्शन जिस भी पॉइंट पे मीट करती हैं उसी पॉइंट पे क्या होता है, हमारी इमेज बनती है। तो देखिए यहाँ पर फोकस पे बन रही है इमेज, तो ये जो इमेज है इसकी पोजीशन क्या होगी, फोकस पर, ठीक है। साइज ऑफ इमेज क्या होगा, हाईली डिमिनिश, यानी पॉइंट साइज। देखिए आपको दिखाई दे रहा है बिल्कुल एक ही पॉइंट पे आके फोकस हो रही है, तो बिल्कुल पॉइंट साइज आपको इमेज दिखाई दे रही है। नेचर क्या है इसका, रियल एंड इन्वर्टेड इमेज है, ठीक है। रियल इमेज और वर्चुअल इमेज हमने इससे पहले वाले जो वीडियोस मैंने अपलोड की हुई हैं, ठीक है, वहाँ पर हम पढ़ चुके हैं। आप अगर देखना चाहते हैं वो वीडियोस तो आप देख लेना, मेरी प्लेलिस्ट है, ठीक है, वहाँ पर देख सकते हैं। अब आगे देखिए नेक्स्ट हमारे पास क्या है, जो ऑब्जेक्ट की पोजीशन है अगर हम बियॉन्ड सी रखें, बियॉन्ड सी मतलब जो सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ठीक है, जो सेंटर ऑफ कर्वेचर है उससे पीछे कहीं भी, उससे थोड़ा सा पीछे कहीं भी, देखिए यहाँ ऑब्जेक्ट रखा है, अब यहाँ से जो रेज है वो कैसे जा सकती है, या तो वो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस जाएँगी, ठीक है, या फिर वो डायरेक्ट कोई ना कोई एंगल बनाते हुए प्रिंसिपल मतलब पोल पे जाएँगी, ठीक है, या फिर वो क्या होगी, या से सीधा प्रिंसिपल फोकस में से होती हुई जाएँगी, ठीक है। तो आफ्टर रिफ्लेक्शन हमने रे डायग्राम, मतलब जो आफ्टर रिफ्लेक्शन है वो कहाँ कहाँ जाएगा, जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाएगी इंसिडेंट रे, वो आफ्टर रिफ्लेक्शन फोकस में से होके जाएगी। ये रे जो पोल पर डायरेक्ट है, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर में से जो लाइन जा रही है नॉर्मल होती है, तो इसके साथ एंगल आई बनाएगा और आफ्टर रिफ्लेक्शन वो उतने ही एंगल से, जो एंगल आर हम बोलते हैं एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, उसी से वापस जाएगा, ठीक है। तो आफ्टर रिफ्लेक्शन जो ये सारी की सारी रेज आफ्टर रिफ्लेक्शन, देखो एक ये वाली रे इंसिडेंट रे, एक ये वाली और एक, ठीक है, और ये दोनों रेज आफ्टर रिफ्लेक्शन जिस पॉइंट पे मीट कर रही है, जिस पॉइंट पे कट कर रही है, वो पॉइंट हमारे पास ए डैश है। तो यहाँ से आप परपेंडिकुलर ड्रॉ करो, ठीक है, तो ये जो इमेज है ये ए डैश बी डैश हमें इमेज मिलेगी। तो आपको बस ये देखना है रे डायग्राम ड्रॉ करते हुए कि जो रेज हैं वो ऑब्जेक्ट से जाएँगी, जैसे भी जा रही हैं, आप अकॉर्डिंग टू रूल्स आप उसको आफ्टर रिफ्लेक्शन देखिए कि कैसे जा रही है। आफ्टर रिफ्लेक्शन जो रूल्स हैं कि भी अगर पैरेलल जाएगी तो फोकस में से होके जाएगी, ठीक है, या फोकस में से अगर इंसिडेंट हो रही है तो वो आफ्टर रिफ्लेक्शन पैरेलल हो जाएगी, ठीक है। अगर वो डायरेक्ट पोल पे जा रही है कोई ना कोई एंगल बनाते हुए with the normal which are passing through the centre of curvature, ठीक है, तो आफ्टर रिफ्लेक्शन वो उसी एंगल से जाएगी। तो वो आफ्टर रिफ्लेक्शन जितनी भी रेज आई हैं उनका इंटरसेक्टिंग पॉइंट देखिए, उस पॉइंट से, ठीक है, उस पॉइंट से परपेंडिकुलर ड्रॉ कीजिए प्रिंसिपल एक्सिस पे, तो वही आपकी इमेज बनेगी। तो यहाँ पर जो इमेज है वो ए डैश बी डैश बनी है और कहाँ बनी है, फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में, सेंटर ऑफ कर्वेचर और प्रिंसिपल फोकस के बीच में बनी है। और क्या बनी है, रियल और इन्वर्टेड और स्मूथ इमेज बनी है, ठीक है। तो ये हमारा नेचर ऑफ द इमेज. तो देखिए पोजीशन ऑफ इमेज हमारे पास क्या आई, between focus and centre of curvature, size of image small है, नेचर क्या है, रियल एंड इन्वर्टेड, मतलब रियल इमेज हमेशा इन्वर्टेड बनती है, उल्टी बनती है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है ऐसे ही अगर ऑब्जेक्ट को हम सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखेंगे तो देखिए ध्यान से, अगर ऑब्जेक्ट को आप सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखेंगे, ये भी ऑब्जेक्ट है, तो वही रेस पैरेलल गई, ठीक है, पैरेलल गई तो आफ्टर रिफ्लेक्शन क्या होगा, वो फोकस में से होके जाएगी, क्लियर, ठीक है। अब ऐसे ही हमारे पास तो ये आप यहाँ पर जो ये रे गई हमारे पास आफ्टर रिफ्लेक्शन, ये फोकस में से होके जा रही है। अगर ये फोकस में से होके जाएगी, ये रे यहाँ पे एरो का साइन ऐसे आएगा, अगर ये फोकस में से होके जा रही है इंसिडेंट रे, तो आफ्टर रिफ्लेक्शन क्या होगा, आफ्टर रिफ्लेक्शन क्या होगा ये हमारे पास, ठीक है, आफ्टर रिफ्लेक्शन ये प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाएगी, तो ये रे, ये जो रिफ्लेक्टेड रे है और जो ये रिफ्लेक्टेड रे, ये इस पॉइंट पे मिली है, ठीक है, यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ करो तो ये इमेज आपकी क्या होगी, ये इमेज आपके पास बनेगी इस ऑब्जेक्ट की इमेज। तो देखा आपके पास कि ऑब्जेक्ट अपने सेंटर ऑफ कर्वेचर, कर्वेचर पे रखा तो इमेज भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे बनी है, लेकिन रियल और इन्वर्टेड बनी है और सेम साइज की बनी है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर एरो के साइन गलत लगा रखे हैं, आप ध्यान से इसको करेक्ट कर लीजिएगा कि ये ऐसे आएगा एरो का साइन और यहाँ पे आफ्टर रिफ्लेक्शन ऐसे आएगा, ठीक है। तो ये साइन ठीक कर लेना।
अब नेक्स्ट देखिए, ये position of image centre of curvature पे ही है। साइज ऑफ इमेज बिल्कुल सेम साइज का बनेगा, जो ऑब्जेक्ट जिस साइज का है उसी साइज की इमेज यहाँ बनी है। नेचर क्या रियल इन्वर्टेड। नेक्स्ट सेम अगर हम ऑब्जेक्ट को सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में रखेंगे, यानी अब ऑब्जेक्ट को हमने कहाँ रखा है, सेंटर ऑफ कर्वेचर ये और फोकस ये, इसके बीच में ऑब्जेक्ट को रखा, सेम ऐसे गई, आफ्टर रिफ्लेक्शन फोकस में सो के जाएगी, एक सीधी गई जो आई एंगल बना रही है, ठीक है, विद द प्रिंसिपल एक्सिस, यही सेंटर ऑफ कर्वेचर में से होके जा रहा है ना प्रिंसिपल एक्सिस, ये नॉर्मल होगा इस लाइट रे के लिए, ठीक है, ये वाली लाइट रे के लिए। तो आफ्टर रिफ्लेक्शन वो एंगल आर से वापस जाएगी। तो ये दोनों रे आफ्टर रिफ्लेक्शन ये वाली ले और ये वाली रे दोनों जिस पॉइंट पे मीट करेगी वहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो। तो इस केस में भी रियल इन्वर्टेड इमेज बनी है, ठीक है, लेकिन ऑब्जेक्ट जो साइज बना है इस पर, जो साइज है वो बड़ा साइज बना है, ठीक है, देन द ऑब्जेक्ट, ओके। और ऑब्जेक्ट पोजीशन क्या होगी, beyond the centre of curvature. उसी तरह जब फोकस पे हम अगर ऑब्जेक्ट को रख दें तो सेम फोकस पे रखेंगे तो क्या होगा, आप ये देखना बिल्कुल रे डायग्राम ड्रॉ करने के जो रूल्स हैं उनके अकॉर्डिंग, तो यहाँ पर जो इमेज बनेगी वो हमारी पैरेलल रेज जाएँगी, पैरेलल रेज जाती रहेंगी तो इन्फिनिटी पे कहीं जाके मीट करेंगी ये। तो यहाँ पे पोजीशन ऑफ इमेज क्या होगी, इन्फिनिटी होगी, हाईली इनलार्ज इमेज बनेगी यहाँ पर, और नेचर क्या होगा, रियल एंड इन्वर्टेड, ठीक है। अब sixth case, in case of concave mirror, यहाँ पर एक ऐसा केस है जो कि ऑब्जेक्ट को हम फोकस और पोल के बीच में रखेंगे, ठीक है। तो जब हम ऑब्जेक्ट को फोकस और पोल के बीच में रखेंगे तो यहाँ पर क्या होगा, तो यहाँ पर होगा हमारे पास जो अकॉर्डिंग टू रेज, अगर, अगर रूल्स डायग्राम के अकॉर्डिंग अगर हम देखते हैं, ठीक है, अगर हम रूल्स के अकॉर्डिंग देखते हैं तो देखिए ये ऑब्जेक्ट हमने रखा, ठीक है, ये पैरेलल रेज गई, आफ्टर रिफ्लेक्शन फोकस में से गई, लेकिन जब हम यहाँ से देखेंगे ना तो हमें ऐसा देखो, वैसे तो रे यहाँ पर इंसिडेंट हुई, यहाँ से टकरा के वापस आई है रिफ्लेक्ट होके, लेकिन जब हम यहाँ से देखेंगे तो हमें लगेगा ये पीछे से कहीं से आ रही है, ठीक है। ऐसे ही रेज यहाँ से पोल पे सीधा गई, आई एंगल बनाया उसने with the normal which are passing through the centre of curvature, ठीक है, और फिर आफ्टर रिफ्लेक्शन वो उसी एंगल से angle I angle R according to laws of reflection उसी एंगल से वो रिफ्लेक्ट हो जाएगी, ठीक है। ये रेस को पीछे की तरफ बढ़ाएँगे, जब ये पीछे की तरफ कहीं से मीट, मीट होंगे, एक पीछे की तरफ कहीं मीट होती हुई हमें अपीयर होगी अगर हम यहाँ से देखेंगे तो, और जहाँ वो मीट करेंगी वहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ करो तो ये जो ए डैश बी डैश है ये हमें इमेज दिखाई देगी जो कि एक वर्चुअल इमेज है और इरेक्ट इमेज है। तो सिर्फ concave mirror के केस में छः केस हमने पढ़े, उसमें से एक केस ऐसा है कि जब हम ऑब्जेक्ट को फोकस और पोल के बीच में रखते हैं तो जो इमेज होगी वो वर्चुअल बनेगी, वर्चुअल एंड इरेक्ट, ठीक है, इनलार्ज मिलेगी, काफ़ी ज़्यादा बड़ी होगी ये ऑब्जेक्ट से, ठीक है। बाकी जो अदर फाइव केसेस हैं वहाँ पर जो इमेज है वो हमेशा रियल एंड इन्वर्टेड इमेज है, तो आपको ये ध्यान रखना है, क्लियर। तो ये था हमारे पास concave mirror के केस में जो इमेज फॉर्मेशन हो रहा है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे image formation by convex mirror. तो इसमें हमारे पास दो ही केस है, एक बार ऑब्जेक्ट को हम इन्फिनिटी पे रखेंगे और एक बार ऑब्जेक्ट को हम पोल और इन्फिनिटी के बीच में कहीं भी रखेंगे, क्योंकि आपको पता है convex mirror के केस में जो सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस होता है वो बिहाइंड द मिरर, मतलब इस साइड होता है आपके पास, यहाँ होता है, ठीक है।
यहाँ हमारे पास होता है इस साइड मिरर के इधर, ठीक है। अब नेक्स्ट आप देखते हैं, आप case one by one study करते हैं हम। तो सबसे पहले जब ऑब्जेक्ट का हमारे पास कहाँ रखा होगा, जब ऑब्जेक्ट हमारे पास इन्फिनिटी पे रखा होगा, ये हम convex mirror के केस में पढ़ रहे हैं। तो ये देखिए ये convex mirror है, ठीक है। यहाँ जो ऑब्जेक्ट है वो इन्फिनिटी पे कहीं, इन्फिनिटी पे कहीं रखा हुआ है कोई भी ऑब्जेक्ट, वहाँ से पैरेलल रेज आएँगे सारी के सारी। तो आपको पता है कि जो convex mirror होता है वो एक डाइवर्जिंग मिरर होता है। तो जब रेज ऐसे इंसिडेंट हुई तो आफ्टर रिफ्लेक्शन वो डाइवर्ज होगी इन डिफरेंट डायरेक्शन। ये देखो ये रेज आई, ठीक है, इंसिडेंट हुई, आफ्टर रिफ्लेक्शन ये क्या होगी, डाइवर्ज होगी। लेकिन जब हम यहाँ से देख रहे होंगे, ठीक है, तो आप हमें ऐसा लगेगा कि वो यहाँ फोकस में से होके आ रही हैं, फोकस से होके आ रही है, लेकिन एक्चुअल में वो यहाँ से आ रही हैं डाइवर्ज होकर, ठीक है, यहाँ से रिफ्लेक्ट होकर डाइवर्ज हो रही है, लेकिन हमें ऐसा नज़र आएगा कि वो यहाँ किसी एक पॉइंट से आ रही है और ये पॉइंट होगा फोकस, ठीक है। तो हमने देखा है आफ्टर रिफ्लेक्शन ये जो रेज है वो हमें अपीयर हो रही है किसी एक पॉइंट पे मीट होती हुई, और वो पॉइंट फोकस है convex mirror का। तो यहाँ से ये पता लगा, तो ये इमेज बनेगी। तो हमें पता है कि जो रेज होती हैं आफ्टर रिफ्लेक्शन जिस भी पॉइंट पे मीट होती है हमें नजर आएगी, वही इमेज बनेगी। तो ये हमारे पास पोजीशन ऑफ इमेज है, ठीक है, एट फोकस। साइज बिल्कुल पॉइंट साइज बिल्कुल हाईली डिमिनिश्ड बनी है। नेचर क्या होगा, वर्चुअल और इरेक्ट, क्योंकि ये बिहाइंड द मिरर बनी है तो वर्चुअल एंड डायरेक्ट बनी है इमेज, ठीक है। वर्चुअल एंड डायरेक्ट, डायरेक्ट मतलब सीधी इमेज बनेगी, लेकिन पॉइंट साइज बने बिल्कुल ही छोटी, बिल्कुल पॉइंट जैसी ऐसे, ठीक है। नेक्स्ट केस हमारे पास आएगा, ऑब्जेक्ट को हमने रखा है पोल और हमने ऑब्जेक्ट को कहाँ रखा है, पोल और इन्फिनिटी के बीच में कहीं भी रख दो। तो देखो ये ऑब्जेक्ट रखा है, यहाँ से पैरेलल रेज गई, आफ्टर रिफ्लेक्शन ऐसे डाइवर्ज होगी, ठीक है, यहाँ से एक रेज सीधी गई, आफ्टर रिफ्लेक्शन ये ऐसे इस डायरेक्शन में चली गई। तो ये जो रेज है इसको पीछे की तरफ बढ़ाओ, एक इस वाली रे को और इस वाली रे को पीछे की तरफ बढ़ाओ, ठीक है, इसको पीछे की तरफ बढ़ाए तो ये इस पॉइंट पे कट होती हुई नजर आई है। तो यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ करो तो ये हमारे पास इमेज बनी है। अब तो इमेज कहाँ बनी है, पोल और फोकस के बीच में, बिहाइंड द मिरर। तो इस केस में भी वर्चुअल इमेज बनी है, इरेक्ट इमेज बनी है, लेकिन जो साइज है यहाँ पर वो इसका ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में स्मॉल बना है, ठीक है। नेचर वर्चुअल एंड डायरेक्ट है और पोजीशन क्या है, पोल और फोकस में कहीं भी बीच में बनी हुई है। तो ये हमारे पास है convex mirror के लिए। convex mirror में दो ही केस बनते हैं, ठीक है, और दोनों केसेस में जो इमेज बनती है वो वर्चुअल एंड इरेक्ट बनती है, क्लियर। इस केस में कभी भी रियल एंड इन्वर्टेड इमेज नहीं बनती। अब यूजेस देखिए concave mirror के, देखिए ध्यान से, आपके पास जो यूजेस हैं, फर्स्ट यूज़ है use in torch, search light and headlight of a vehicle. जो व्हीकल होता है उसकी हेडलाइट, क्योंकि concave mirror क्या करता है, लाइट, हेडलाइट जो होती है वहाँ से लाइट रेज क्या होती है वो अलग अलग डायरेक्शन में भेजता है, ठीक है। सर्च लाइट के लिए हम concave mirror का यूज़ करते हैं, टॉर्च जो होता है उनके आगे जो मिरर होता है वो concave mirror होता है, ठीक है। सेकंड शेविंग मिरर, शेविंग जो concave mirror होता है उसमें हमारी इमेज जो होती है वो बड़ी होकर नजर आती है। जो हम देखते हैं जब concave mirror में तो हम थोड़े बड़े, हमारा फेस जो होता है वो थोड़ा बड़ा दिखाई देता है, इसलिए शेविंग मिरर में शेविंग मिरर के लिए हम concave mirror का यूज़ करते हैं, ठीक है। डेंटिस्ट जो होते हैं large image of teeth, teeth की लार्ज इमेज देखने के लिए वो concave mirror का यूज़ करते हैं, ठीक है। जो सनलाइट वगैरह होती है, ठीक है, सोलर फर्नेसेस होते हैं, उसके अंदर सनलाइट हीट जो होती है, ठीक है, उसको फोकस करने के लिए, सनलाइट को फोकस करने के लिए हम concave mirror का यूज़ करते हैं, क्लियर। अब नेक्स्ट हम करते हैं convex mirror के यूजेस। तो ध्यान से देखिए convex mirror के यूजेस क्या है। देखो जो व्हीकल होता है, ठीक है, व्हीकल जो होता है, व्हीकल के साइड में एक मिरर लगा होता है, ठीक है, उसको concave mirror, concave sorry convex mirror बोलते हैं, ठीक है। ये क्या हेल्प करता है, जो convex mirror होता है ना, वो क्या होता है, ये इरेक्ट इमेज देता है और रियर व्यू इमेज देता है। मतलब कि एक इतने से मिरर में वो बड़े-बड़े जो लार्ज व्हीकल्स होते हैं उनको छोटा करके हमें दिखा देते हैं, यानी सारे व्हीकल उसको नज़र आ जाते हैं। तो इसलिए वो ड्राइवर को हेल्प करता है कि ताकि वो पीछे के जितने भी बड़े-बड़े व्हीकल है वो उनको देख पाए कि कितना पीछे का जो एरिया, पूरा लार्ज एरिया को देख पाए और जितने उसके अंदर व्हीकल है उसको आराम से देख पाता है, ठीक है। ये इसको हेल्प करता है ड्राइवर को। ओके, नेक्स्ट हमारे पास जो है अब साइन कन्वेक्शन है, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है। आज हम इस वीडियो में इतना ही पढ़ेंगे। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। आप इन नोट्स को राइट डाउन भी कर सकते हैं पोस्ट करके वीडियो को, ताकि आपको अच्छे से इनके नोट्स बने। तो आपको, आप इनकी ट्राई कीजिए, आप इनकी प्रैक्टिस जितना करेंगे रे डायग्राम को ड्रॉ करने की, तो आपको उतना ही क्लियर होंगे ये, उतने ही आपको बनाने आएँगे, ठीक है। Thank you and please subscribe my channel and also press the like button. Thank you.